पहले आप सब लोगों को हाथ जोड़कर नमस्कार। और जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं एसएलपीएस परिवार के, मैं उनको बहुत मिस कर रहा हूँ। आमने सामने होते तो बात कुछ और होती, पर लाइव में भी बात कुछ और ही होगी, चिंता मत करो। आप लोगों ने आज साबित कर दिया कि एसएलपीएस जो कहती है वो करके दिखाती है। और जितने भी भाई बहन, माता पिता समान लोग हमें लाइव सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उन सबको मेरा नमस्कार, हाथ जोड़कर नमस्कार और उनके माता पिता के चरणों में नमस्कार, क्योंकि उन्होंने एक ऐसी कंपनी को ज्वाइन किया है जहाँ पर सिर्फ़ संस्कार सिखाए जाते हैं, जहाँ पर गद्दारी नहीं सिखाई जाती, मक्कारी नहीं सिखाई जाती, जहाँ ईमानदारी सिखाई जाती है। और एसएलपीएस में जो भी फाइटर काम करता है उसको मैं सल्यूट करता हूँ, क्योंकि वो ईमानदार है तो एसएलपीएस में टिकेगा और बेईमान है तो बाहर चला जाएगा। तो सभी लाखों लोग जो एक हज़ार वेन्यू पे बैठे हैं, आप लोगों ने कमाल किया, एक नया इतिहास लिखा। सब लोग सोच रहे थे ये एसएलपीएस वाले महोत्सव में बड़ा कूदते फानते। देखो भाई, हमारे साथ तो हर साल चैलेंज आता है। पिछले साल राम मंदिर, इस साल कोरोना बाबा। पिछले साल नौ तारीख को राम मंदिर का फैसला आया था, धारा 144 लगती तो कहाँ से फ़ंक्शन होता। पर फिर हमारा जो बाबा बैठा है ना, उससे बड़ी ताकत कोई नहीं है। वो बाबा डमरू बजाता है और खेल हो जाता है। बाबा डमरू बजाता है, खेल हो जाता है। आज भी जहाँ हम सोच रहे थे अगली साल साठ हज़ार लोग बैठाएँगे, अरे डेढ़ लाख लोग बैठे हैं दुनिया वालों, आँखें खोल कर देख लो, डेढ़ लाख लोग बैठे हैं। इस सफ़र को खूबसूरत बनाने के लिए, कामयाब बनाने के लिए छह साल बेमिसाल तक लाने में मेरा कोई बहुत बड़ा योगदान नहीं है दोस्तों। मैंने तो सिर्फ़ सपना देखा था, कुछ लोगों के साथ काफिला जुड़ता गया, आप जैसे अच्छे लोग साथ आते गए। मैं गर्व से कह सकता हूँ कि एसएलपीएस का हर एक फाइटर, हर एक फाइटर ईमानदार है, जाबाज है, सच्चा है, शूरवीर है और मेरा एक दिल है, कितनी बार जीतोगे, बार बार जीत लेते हो और बार बार मैं नतमस्तक हो जाता हूँ। छह साल यहाँ तक पहुँचने का जो सफ़र है, इसमें बहुत सारे लोगों का योगदान है, आप सबका एक एक फ्रेशर का योगदान है, हर उस व्यक्ति का योगदान है जो एसएलपीएस को जानता है, जो हमारे बारे में नेगेटिव बात करता है उसका भी योगदान है। कम से कम हमारी कंपनी का नाम तो बताता है किसी को।
और जो हमारे साथ हैं, उनका तो बहुत बड़ा योगदान है और उस योगदान का सबसे बड़ा श्रेय जाता है हमारी कंपनी के ऑपरेशनल डायरेक्टर मिस्टर मामचंद जी को, जो हमारे पीछे एक मज़बूत स्तंभ की तरह खड़े रहते हैं, अनिल कुरी जी को, जो मार्केट में जा जाके लोगों को ट्रेन करते हैं, और कंपनी के first ambassador mister Mahipal Singh ji को, जिन्होंने इंडिया में नहीं, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया इतने कम समय में इतनी अचीवमेंट लेके, शिव कुमार जी को, रामवीर जी को, अनुज को, अमित दुबे जी को, भंडारी जी को, कुणाल को, मदन लाल जी को, सारे black diamond, blue diamond diamond, star sapphire sapphire, ruby, topaz, emerald, platinum, gold, silver, bronze, हर एक वो व्यक्ति जो एसएलपीएस को जानता है, यहाँ तक पहुँचाने में उन सबका योगदान है दोस्तों, उन सबका योगदान। छह साल बेमिसाल कर दिया तुमने कमाल, मच गया डायरेक्ट सेलिंग में धमाल, लोगों के हाथ में पकड़ा दिया आँसू पोंछने के लिए रुमाल। <laughs> देखिए, मैंने ऐसे बोला था सेकंड शो में, मुझे थोड़ी पता था, मैं कोई भगवान तो हूँ नहीं। अच्छा, वो बोला भी जोश जोश में था, मुझे नहीं पता लाइव होते कैसे हैं। मैं सीधी बात बताऊँ, मैं तो टेक्निकली बड़ा फेलियर आदमी हूँ। बस वो तो मेरे जोश जोश में दूसरी साल का शो चल रहा था ताल कटोरे में, भागी आवाज़ अंदर से, मैंने बोल दिया एक दिन ऐसा होगा, पिक्चर हॉल बुक होंगे, हज़ारों होटल बुक होंगे, दिल्ली में शो चलेगा, लोग लाइव देख रहे होंगे। देख रहे हैं भाई। इसलिए कहता हूँ, सच्ची नीयत से, नेक नीयत से, ईमानदारी से, सच्चाई से, बिना लोगों को ठगे, बिना बेवकूफ़ बनाए, अगर यहाँ से कोई आवाज़ दी जाएगी तो वहाँ पर उसकी सुनवाई ज़रूर होगी। हंड्रेड परसेंट परमात्मा वो सारी चीज़ें करता है। अब परमात्मा को कंपनी बढ़ानी थी, ये लाइव शो कराना था, कोरोना बाबा ही भेज दिए। मैंने खूब समझाया बेरोजगार लोगों को, भाई रोज़गार डायरेक्ट सेलिंग में मिलता है, बोला रहने दो डायरेक्ट सेलिंग। भाई बीमार आदमी को समझाया आयुर्वेद में रिज़ल्ट मिलता है, ठीक हो जाएगा, बोला रहने दे आयुर्वेद। अब कोरोना बाबा ने समझाया तो समझ आ गया। अब कोरोना बाबा बोला कि आयुर्वेद यूज़ करोगे तो कोरोना से बचोगे, और बेरोजगारों को बोला डायरेक्ट सेलिंग करोगे तो सपने पूरे करोगे, कभी रोज़गार ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
दोस्तों, बहुत ग्रोथ आई है डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में पिछले छह महीने में। मैं ये नहीं कहता हमारी कंपनी में। तकरीबन लोग जानने लगे, समझने लगे, अब यहाँ प्रोफेशनल्स लोग आ रहे हैं। मेरा बेटा अमेठी यूनिवर्सिटी में एलएलबी करता है। तो इसके साथ जितने भी इसके दोस्त पढ़ते हैं, वो सब करोड़पति, अरबपति हैं, के बच्चे हैं। मुझे कल बता रहा पापा, मेरी यूनिवर्सिटी में सारे मेरे दोस्त डायरेक्ट सेलिंग कर रहे हैं। मैं कहा, उल्लू के पट्टे, तू क्या कर रहा है? ज्वाइन करा फिर। बोला, दूसरी कंपनी में कर रहे हैं। तो ये ट्रेंड आ गया है। लोग समझने लगे हैं। आप लोग भी समझो कि ये इंडस्ट्री बहुत बड़ी होने वाली है। ये वो इंडस्ट्री है जिसने इस पैराडमिक माहौल में वो करके दिखाया, जहाँ पर लोग एक एक रुपए के मोहताज हो गए थे, डायरेक्ट सेलिंग वाले रुपए उड़ा रहे थे, उड़ा रहे थे, उड़ा रहे थे। लोग एक एक रुपया कमाने की सोच रहे थे, डायरेक्ट सेलिंग वाले खर्च कर रहे थे। लोग गाड़ियाँ बेच रहे थे, डायरेक्ट सेलिंग वाले गाड़ियाँ खरीद रहे थे। ये डायरेक्ट सेलिंग की ताकत है मेरे दोस्त, ये डायरेक्ट सेलिंग की ताकत है। तो मज़ा आ रहा है? मैं ये कहना चाहूँगा कि ये छह साल जो हुए हैं ना, जब एक बैट्समैन बैटिंग करता है तो जब तक छक्का नहीं लगता तब तक ही डरता है। एक रन, दो रन, तीन रन ले लेके धीरे धीरे टाइम निकालता है। पर एक बार छक्का लग जाता है तो दिल खुल जाता है। अब तैयार हो जाओ, छक्के पे छक्के, अट्ठे पे अट्ठे, दस से पे दस से, बारह पे बारह लगेंगे। यहाँ तक पहुँचना मुश्किल था, इससे आगे पहुँचना आसान है। कुमार विश्वास जी मेरे कान में बोले, तेरी कंपनी की पोटेंशियल मुझे एक लाख करोड़ की लग रही है। एक लाख करोड़ की पोटेंशियल डायरेक्ट सेलिंग की कंपनी की एक व्यक्ति विशेष, एक ऐसे प्रतिष्ठित व्यक्ति को लगी, आज वो मेरे लिए बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट था दोस्तों। कल क्या होगा, क्या नहीं होगा, पर मैं ऐसे लोगों से बुलवाना चाहता हूँ जो ऐसी प्रतिष्ठा रखते हैं कि डायरेक्ट सेलिंग करने वाले भी एक लाख करोड़ की कंपनी बन सकती है और उसमें काम करने वाले सौ सौ करोड़, हज़ार हज़ार करोड़ के लीडर बन सकते हैं। ये बात मैं हिंदुस्तान के हर प्रतिष्ठित आदमी से बुलवाना चाहता हूँ, जिसमें आज एक व्यक्ति बोल के गया है। लेकिन तकलीफ़ सिर्फ़ जब होती है जब यह लोग आके फेलियर हो जाते हैं, जब बहुत तकलीफ़ होती है। फेलियर होने के बहुत सारे कारण हैं, हम स्टेज के माध्यम से मैं सारे नहीं बता सकता आपको, क्योंकि फेलियर होता कौन है, डायरेक्ट सेलिंग करता कौन है, जिसको रियल ज़रूरत है। एसलीपीएस ज्वाइन कौन करता है, जिसको नीड है, जिसके परिवार में ज़रूरत है, जिसके सपने हैं, जिसके घर में तकलीफें है, प्रॉब्लम है। ऐसे middle class, lower middle class, ऐसे लोग इस इंडस्ट्री में आते हैं।
और जब वो लोग फेल हो जाते हैं ना तो मेरे दिल पे बहुत लगता है, मेरे एकदम से मैं कह रहा हूँ मतलब मैं ब्लेंडर स्ट्रेस में आता हूँ कि यार अगर अंबानी का बेटा आके यहाँ फेल हो जाए, किसी करोड़पति का बेटा आके फेल हो जाए, समझ में आता है, पर एक गरीब किसान का बेटा आके यहाँ फेल हो जाए, समझ में नहीं आता, क्योंकि उसके पास दुनिया में दूसरा कोई रास्ता नहीं कामयाब होने का। एक रास्ता जो परमपिता परमात्मा ने बनाया था, वो उसको मिला और वो अपनी बेवकूफियों के कारण या अपनी ना समझी के कारण या फेल हो जाता है दोस्तों। और ये जब फेलियर आता है ना, ये दिल पे लगता है, क्योंकि मुझे पता है कि हमें और आपको, हम मिडिल क्लास लोग हैं, इस इंडस्ट्री के सिवा हमारी पहचान, हमारा सम्मान, हमारा मान, हमें पैसा कोई नहीं कमवा सकता। तो मैं <clears throat> यहाँ दिल्ली से जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनको सिर्फ़ एक बात कहना चाहूँगा मेरे दोस्त, बहुत मुश्किल से मिलती है ये इंडस्ट्री, बहुत किस्मत वालों को मिलती है इंडस्ट्री। हम कोई बीटेक, एमटेक, आईपीएस, आईएएस नहीं है मेरे भाई, हम मिडिल क्लास लोग हैं, लोअर मिडिल क्लास लोग हैं, गरीबों के बच्चे हम। हमने सबर साइकिल पे जिया है, हमने नॉर्मल स्कूल में पढ़ाई की, हमने नॉर्मल ज़िंदगी जी है। अगर हमें ये धंधा मिल गया तो पीछे मत हटना, डटे रहना, मैदान मत छोड़ना, चार साल अपने अपलाइन का हाथ पकड़ लेना। शॉर्टकट में बताता हूं, जो सिखाता है सीखना, जो समझाता है समझना, खुद को ज़ीरो समझना, अपलाइन को हीरो समझना। मैं लिख के दे सकता हूं, जिस गरीब आदमी ने हाथ एसलीपीएस के हाथ में दिया, उसको अमीर ना बना दिया तो असली बाप की औलाद नहीं। मैंने ये कंपनी दिमाग से नहीं बनाई, ना ही मेरा दिमाग चलता। मैंने जितनी बातें बोली है दिल से बोली है, जो सारी सच होती है। दिमाग नहीं लगाया मैंने, मैंने यहां से बनाई है कंपनी। मैं कंपनी नहीं समझता, इसे पूजा करता हूं मैं इसकी। अब साला हमारा इतना बड़ा शो था, हरामजादे कुत्ते जो बाहर बैठे हाय मार रहे कल से, मुझे बुखार हुआ, जुकाम हुआ, खांसी हुई, सुबह मेरी उंगली पिच गई, मतलब पूरी कोशिश कर ली कि ये आदमी शो में ना जाए, तुम्हारा फूफा फिर भी आया। जितनी हाय लगानी है लगाओ, जितनी हाय लगानी है लगाओ, सालो दुनिया जीत के दिखाऊँगा। वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी ना बना दी संजीव कुमार ने, रिकॉर्ड करो रिकॉर्ड, वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी ना बना दी, वर्ल्ड की नंबर वन, वर्ल्ड की नंबर वन। अपने बाप की औलाद नहीं है बेटा मेरा बाप, अपने बाप की औलाद नहीं, वर्ल्ड की नंबर वन, वर्ल्ड की नंबर वन, वर्ल्ड की नंबर वन, वर्ल्ड की नंबर वन कंपनी बनाऊंगा।
वर्ल्ड की नंबर वन। एमवे के मालिक को सुनना है वो सुन ले, हर्बल लाइफ के मालिक को सुनना है सुन ले। साले छक्का बस इसका इंतज़ार था, बैटिंग चालू हो चुकी है। मुझे नहीं आता लोगों का यूज़ करना, कड़वा हूँ, गालियाँ तक दे देता हूँ अपने लीडर को, लेकिन कोई बुरा नहीं मानता। और साले उल्टा आके बोलते सर दी बड़ा मज़ा आया आज तो। हिंदुस्तान का पहला ऐसा एमडी हूँ कि लीडरों को गाली देता हूँ, फिर बोलते हैं सर बहुत दिन हो गए गाली दो ना। या अविनाश कल आके बोलता है मेरे को सर इस शो को कैसे करूँ, मैं बोला आपने गालियाँ नहीं बकी, गाली बकोगे तो अच्छा शो कर दूँगा। जमाल से कड़वा हूँ, लेकिन यहाँ से कभी नहीं सोचा किसी का नुकसान कर दूँ, प्रोडक्ट का रेट फालतू में बढ़ा दूँ, प्लान में कुछ चेंज कर दूँ, लोगों का खा जाऊँ, लोगों का हजम कर जाऊँ, लोगों के पैसे पी जाऊँ, कभी नहीं सोचा। हमेशा ये सोचा मैं ज़्यादा कैसे दे सकता हूँ, मैं और ज़्यादा क्या कर सकता हूँ। अभी पहला चेक नहीं आता था बिना केवाईसी के, मैंने सोचा यार पहला चेक जाना चाहिए, एक नया बच्चा को पहला चेक ऑनलाइन केवाईसी पे आ जाना चाहिए, फ़िज़िकल केवाईसी आए चाहे ना आए, क्योंकि उसका कॉन्फिडेंस होता है, वो उसका पहला चेक नहीं होता, वो हज़ार रुपए उसे करोड़ों में दिखते हैं। मैंने पहला चेक देना शुरू किया। कौन साला एमडी देता है? ये 90 परसेंट जितने बाज़ार में बैठे हैं साले बनिया बुद्धि के लोग हैं, 24 घंटे बनियागिरी करते हैं, दिमाग लगाते रहते हैं, इधर से चूस ले, इधर से चूस ले, इनका खून निकाल ले, इनका खून चूस ले, इनसे काम करा ले, अपना मुनाफा दे, कंपनी को बड़ी बना। किसने सोचा आज तक कंपनी के बारे में, लोगों के बारे में? मेरे को एक एग्जाम्पल दो इंडिया में आप। अरे तू जहाज़ ले जा लाला। क्यों? क्योंकि किसी को समझ नहीं आई इंडस्ट्री क्या है। मैं भी लालची था, झूठ नहीं बोलता। मैं भी इस कंपनी को खोला पैसे कमाने के लिए था, मेरे से झूठ नहीं बोला जाता, ये सच्चाई है। लेकिन जब मेरी इस कंपनी में सफ़र बढ़ता रहा, आगे मैं बढ़ता रहा, लोग कामयाब होते रहे, पैर छूना, प्यार करना, गुरुजी आपके से ज़िंदगी, कुणाल गले लगता है तो रोने लग जाता है, महिपाल सर अचीवमेंट पाते हो तो इतना प्यारा मैसेज भेजते हैं, साली आँखों में आँसू आ जाते हैं। मैंने कहा यार ये क्या बन गया तुझसे, लालच लालच में क्या बन गया, लालच लालच में एक मंदिर बन गया। लोग ठीक होते हैं, दुआएँ देते हैं, पैरों में पड़ जाते हैं, अरे गुरुजी मैं ठीक हो गया, मेरे औलाद हो गई, मैं बेऔलाद था, मेरे घुटने ठीक हो गए, मेरे ब्लड कैंसर में आराम हो गया, मेरी पैरालाइज ठीक हो गई। मैं भी लालची था, मैंने कंपनी बनाई थी पैसा कमाने के लिए, लेकिन लोगों ने मेरा सोच, मेरा दिमाग जो सोचता था वो सब गलत साबित कर दिया कि लोगों ने कहा संजीव सर तुम पैसा कमाने के लिए नहीं, तुम तो लोगों के कमाने के लिए पैदा हुए हो।
ये मुझे आज ये समझ आता है इंडस्ट्री में कौन लोग आते हैं? ये कोई मजदूरों की फैक्ट्री थोड़ी है यार कि भाई मेरे पास सौ मजदूर है, उनको निकाल दिया तो दूसरी फैक्ट्री में नौकरी मिल जाएगी। हाँ है ना? मिल जाएगी, नहीं मिल जाएगी? यहाँ पर कौन आता है? कोई बीटेक बेचारा, कोई एम टेक कोई एमबीए कोई एमए करके पूरी ज़िंदगी लगा देते हैं बच्चे। सुबह से शाम तक घूमते हैं। उन गरीब बच्चों को देखो जिन्होंने बेचारों के आईडी के पैसे बड़ी मुश्किल से दिए, छप्पर घर में पड़ा है, सुबह निकल रहे हैं बाइक लेके, झोला धूप में, गर्मी में, और साले ये कंपनी के मालिक अपने लालच के लिए उनका खून चूसते हैं। संजीव कुमार ने नहीं चूसा, इसलिए इनकी आँखों में मैं चुभता हूँ। और बेटा, मैंने कहा था, अभी तो आई ना हूँ, जिस दिन शीशा बन जाऊँगा दुनिया देखेगी। मुझे समझाते हैं, पहले दिन से समझा रहे हैं, जब से कंपनी खोली, लिक्विड प्रोडक्ट मत बेच, बर्बाद हो जाएगा, हो गया। ट्रांसपोर्टेशन महँगा है, मैन्युफैक्चरिंग महँगी है, लीकेज है, ये है, फलाना है, ढिमका है। फिर एक मेरा बड़ा अच्छा शुभ चिंतक मेरा अपलाइन होता था कहीं, मैं उसको प्लान समझा रहा, बोला कितने पैसे बचा लेता है? मैंने कहा सर एक आईडी पे हज़ार रुपए मुश्किल से बचते हैं। फिर उनमें क्या करता मैं फैक्ट्री भी उसी में बनाता हूँ, स्टाफ की तनख्वाह भी उसी में देता हूँ, डेवलपमेंट। बोला पागल आदमी, एक आईडी पे तीन हज़ार से नीचे बचे तो क्या बचे? ये सोच है इन लोगों की। और ये साले मुझसे कंपटीशन की बात करते हैं, मुझसे कंपटीशन करेंगे, इनका बाप का बाप भी मुझसे कंपटीशन नहीं कर सकता। अरे मुझे बांटना आता है, मैं अपने लोगों से प्यार करता हूं, मैं अपने परिवार से प्यार करता हूं। मुझे एसएलपीएस में ऐसा नहीं लगता, मैं इतना अपने बच्चों को प्यार नहीं करता जितना अपने एसएलपीएस परिवार को प्यार करता हूं। मैंने छह साल से ना बीवी देखी ढंग से, ना बच्चों के साथ रहा ढंग से, छह साल से एसएलपीएस परिवार के साथ चौबीस घंटे लगा हुआ हूं। मुझे गुस्सा इसलिए साले हाय मार रहे हैं ना, साला मुझे कल बुखार था ना जुकाम था, दूर दूर तक खांसी थी, कल दोपहर से चालू, पता नहीं कहां मंत्र पढ़ रहे हैं बैठ बैठ के। कुमार विश्वास जी आए, बता रहे मुझे भाई संजीव तेरी कंपनी का नाम आते ही धै मेल धै मेल, इतनी मेल आ गई, मत जाओ, ये है वो है, आप यूथ आइकॉन हो। कुमार विश्वास जी खुद बता के गए अभी, आप यूथ आइकॉन हो, आपके दो ढाई करोड़ फॉलोअर हैं, आपको इन कंपनियों के प्रोग्राम में नहीं जाना चाहिए। बोला मैंने कही भाई संजीव जिसके शत्रु ज्यादा है इसका मतलब आदमी एक नंबर है। बोला तब मैं यहां आया, मैंने देखा यार इतनी मेल एक आदमी के लिए, इसका मतलब कोई अच्छा काम कर रहा है।
बोलते जिंदगियाँ बना देंगे, जिंदगियाँ बना देंगे, हम आपकी ज़िंदगी के साथ हैं, मतलब दिमाग लगाए जा रहे हैं। अब भाई हमने तो प्लान बनाया था अपने दिमाग से, किसी का कॉपी किया था क्या? पहले कोई ऐसा प्लान था इस हिंदुस्तान में? हम तो प्रोडक्ट बनाते हैं तो अपने आर से बनाते हैं, अपने दिमाग से बनाते हैं, अब कॉपी करने में लग रहे हैं। हा? कहते हैं हम आपके साथ हैं, हम आपकी ज़िंदगी के साथ हैं। तुम साले ज़िंदगी में साथ नहीं हो, मैं तो जाने के बाद भी अपने लोगों के साथ हूँ। तुम जीते जी जिनके साथ नहीं हो, मैं तो अपने लोगों के साथ मरते दम तक हूँ। अगर वो दुनिया से भी चले जाएँगे तो एक इंसान है जो उनके परिवार का भरण पोषण पालन करेगा, क्योंकि मैंने दौलत को कुछ नहीं माना, सिर्फ़ एक कागज़ का टुकड़ा माना है। मैंने इंसानियत को मोहब्बत दी है, लोगों को मोहब्बत दी है, लोगों के इमोशंस की कदर करी है। आँखें जो नम होती है लोगों की, मैं उसकी कदर करना जानता हूँ। मुझे दौलत से इतनी मोहब्बत ना थी, ना है और ना कभी रहेगी। ऐसे होता है। अब हम योजना लाए, बोला योजना चला दी एस ने हम भी कॉपी कर लेते हैं कि कोई फाइटर इस दुनिया से चला जाएगा तो ये देखे तो, तो एक दो कंपनी का खुद दूसरा डायरेक्टर साला छह महीने उम्र नहीं, मैं भी दूँगा। उल्लू का पट्टे अपने घर का दरवाज़ा तो देख पहले, साले वो तो टूटा हुआ है तेरे पे, वो तो बदली नहीं हुआ। ऐसे ऐसे करना चाहिए, इस तरह करते हैं कॉपी। अरे करो तो दिल से करो, मैं कहता हूँ करो मुझे कॉपी, करो मुझे कॉपी, बनाओ ऐसी अच्छी कंपनियाँ, दो लोगों को अच्छा भविष्य मैं करूँ, मैं तुमसे कंपटीशन भी नहीं करूँगा, तुम्हारी इज़्ज़त करूँगा, पर दिल से बनाना, दिल से, दिमाग से नहीं, लोगों का खून चूसने के लिए नहीं, लोगों को कमवाने के लिए बनाना। मैं इज़्ज़त दूँगा उन लोगों को, बनाओ ऐसी कंपनी। कुछ पुरानी पुरानी कंपनी होगी, हमारे लेवल प्लान को देख के लेवल प्लान ला रही है, कभी कुछ कर रही है, प्रोडक्ट को देख के प्रोडक्ट ला रही है, पुराने हो गए साले। लाला जवानी में इतनी मेहनत करने लेते तो घुटने तो ना घिसाने पड़ते बुढ़ापे में। नेटवर्क बचाते घूम रहे अपना, एसएलपीएस में लोग जा रहे हैं, एसएलपीएस में लोग जा रहे हैं, एसएलपीएस में लोग जा रहे हैं, हम बुलाने जाते हैं। हम बोला संजीव कुमार ने आज तक एक भी फोन किसी को किया? और मैं आज फिर एक ऐलान करता हूँ इस माइक के माध्यम से, बच्चों मत पड़ो इन गधों के चक्कर में, कोई नहीं है हमारे टक्कर में। आप सब लोग जो भी डायरेक्ट सेलिंग कर रहे हैं, अगर आप अच्छी इनकम पा रहे हैं, पक्का उसी कंपनी में रहिए। मैं बिल्कुल नहीं चाहूँगा डिस्टर्ब होना, ना डिस्टर्ब करना, ये मेरी नीति में नहीं है, मेरे एथिक्स में नहीं है, मेरी ये वैल्यूज नहीं है। अगर कोई भी आदमी अच्छे पैसे किसी भी कंपनी में कमा रहा है, कोई भी कंपनी आराम से रहे भाई, काम कर, पैसे कमा, गाड़ी खरीद, हमारी बेस्ट विशेष तेरे साथ है। लेकिन अगर तुझे लगता है तेरा इस्तेमाल हो रहा है, तुझे लगता है कि तुझे यूज किया जा रहा है, और तुझे लगता है कि तेरे सालों निकलने के बाद आज फेलियर मेरे हाथ में, तो आप फेलियर मैं बनाऊँगा तुझे अचीवर।
उन लोगों के लिए मेरा दरवाज़ा हमेशा के लिए खुला हुआ है जो कहते हैं डायरेक्ट सेलिंग। डायरेक्ट सेलिंग जैसा इजी काम ही नहीं है। प्रोडक्ट में दम होना चाहिए, कंपनियों की यूएसपी होनी चाहिए। बोलते हो ये तो छह साल पुरानी है, मेरे पास इंफ्रास्ट्रक्चर 20 साल पुराने वालों के पास नहीं है, वो इंफ्रास्ट्रक्चर मेरे पास है जो मैंने आपको भी एक झलक दिखाई है। इधर से खरीदा इधर बेचा, इधर से खरीदा इधर बेचा, इसे डायरेक्ट सेलिंग कहते हैं। ट्रेडिंग कहते हैं, ट्रेडिंग क्या कहते हैं? ट्रेडिंग कहते हैं इसको। इधर से खरीदा इधर बेचा, ये डायरेक्ट सेलिंग कहते हैं। ये ट्रेडिंग होती है। डायरेक्ट सेलिंग क्या होती है? अपना रिसर्च का प्रोडक्ट, अपना आर एन डी कराया हुआ प्रोडक्ट, अपने साइंस लगाया हुआ प्रोडक्ट, अपनी योग्यता से बनाया हुआ प्रोडक्ट, योग्यता से वो प्रोडक्ट जब बाज़ार में जाए तो लोग बोले कि मज़ा आ गया। अगर एक डायरेक्ट सेलर को एक कंज्यूमर बोलेगा तेरे प्रोडक्ट लेके मज़ा आ गया, पैसे नहीं, सस्ता महँगा, ये सब अकड़म तकड़म, ये जितने भी बाज़ार में बैठे हैं ये सिर्फ़ आदमी का दिमाग घुमाने का खेल कर रहे हैं। अंडरस्टैंड? पैसे नहीं देखता कोई। कोई डायबिटीज़ वाला पैसे देखेगा? हाँ, जिसके घुटने में दर्द है वो पैसे देखेगा? जिसको बच्चा नहीं हुआ दस साल से बीस साल से भी औलाद है पैसे देखेगा? जिसकी बच्चेदानी की गांठ में रसोली हो पैसे देखेगा? पैसे कोई नहीं देखता, रिज़ल्ट देखता है। यही कहना चाहता हूँ इस प्लेटफॉर्म से कि डायरेक्ट सेलिंग होती है कि जिसको मैंने प्रोडक्ट दिया ना वो डायरेक्ट सेलर ना बने, पर मेरा प्रोडक्ट दस घर में दे के आए, मज़ा आ गया भाई एसलीपीएस के प्रोडक्टों में। ये होते हैं इथिकल रियल डायरेक्ट सेलिंग। इधर से लिया, किसी से सरफ ले रहा है, किसी से साबुन ले रहा है, किसी से चड्डी ले रहा है, किसी से बनियान ले रहा है, उल्लू के पट्टे साहब। फिर बोलते हैं हम डायरेक्ट सेलिंग कर रहे हैं। ये डायरेक्ट सेलिंग होती है? ये बेवकूफ़ बनाना होता है, ये बेवकूफ़ बनाना होता है। डायरेक्ट सेलिंग होती है, मैं करके दिखाऊँगा अभी। मैंने कहा ना लग गया ना सिक्स, सिक्स लग गया। तीन महीने, तीन महीने गिनती कर लेना आज से तीन महीने। जो प्रोडक्ट तुम यूज़ कर रहे हो ना और यूज़ करा रहे हो तीन महीने, टेस्ट ऊपर नीचे हो सकता है, ये मत सोचना पुराना टेस्ट नहीं मिल रहा। तीन महीने चैलेंज स्टेज से कह रहा हूँ, स्टेज से तीन महीने डबल रिज़ल्ट नहीं बढ़ा दिए, डबल नहीं कर दिए तो मेरा नाम संजीव कुमार नहीं, डबल रिज़ल्ट नहीं कर दिए मेरा नाम संजीव कुमार नहीं, रिज़ल्ट डबल करूँगा। लोग कहते हैं ना डायरेक्ट सेलिंग वाले रिज़ल्ट गिराते हैं, मैं रिज़ल्ट बढ़ा के दिखाऊँगा। और एहसास करना हो ना तो तीन महीने बाद ठंडा ब्लास्ट पी लेना, उस रात में एहसास हो जाए। भाई अपना अपना स्टाइल है काम करने का।
अपना स्टाइल तो यही है। ठोक के कहते हैं, ठोक के करते हैं। आज तक ना पीछे हटे, ना कभी पीछे हटेंगे। कौन एमडी लगाता है सारा पैसा कमा के मैन्युफैक्चरिंग प्लांटों में? साले डरे रहते हैं, कल कंपनी बंद हो गई तो शिकायत हो गई तो केस हो गया तो फलाना हो गया तो ढिमका हो गया, हिजड़े की औलाद साले। मेरे से पंगा लेंगे। मैं नहीं डरता भाई, कुछ भी हो जाए चाहे। मैंने जनता कमा रखी है। अगर मैंने गलत नहीं किया होगा, मेरी जनता रोडों पे होगी, मुझे पता है। अगर मैंने गलत नहीं किया होगा तो। हमने लोग कमाए लोगों का यूज़ नहीं किया हमने। मुझे नहीं डर लगता। जितना आता है सारा लगा देता हूँ। तीस करोड़ का ये प्लांट तैयार हो रहा है, फिर फ़ूड सप्लीमेंट का प्लांट तैयार हो रहा है। कह रहे दो फैक्ट्री तो बना ली, दो और बना रहा है, और चार बनाऊँगा, पूछ फाड़ लो मेरी। यूनिक सेलिंग पॉइंट होगा हमारी कंपनी का, आज बता देता हूँ तुम्हें। बाहर का प्रोडक्ट नहीं लेंगे 99 परसेंट। एक परसेंट कोई प्रोडक्ट हो सकता है 99 परसेंट मैं बोल रहा हूँ। फैक्ट्रियाँ लगेगी अपनी, टॉयलेटरी लगेगी लगेगी अपनी। लोग कहते हैं एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट, मैं लाऊँगा एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट, लेकिन किसान जब फ़सल में डालेगा ना तो तुम्हें दुआ देगा और फैक्ट्री होगी अपनी। हर एक फैक्ट्री अपनी होगी। जितने प्रोडक्ट अपन बेचेंगे, सब अपन बनाएँगे। सारा पैसा यहाँ से वहाँ लगा दूँगा। नहीं चाहिए एक भी पैसा, आदमी खाली हाथ आता है, खाली हाथ जाता है, नाम लेके जाता है, सम्मान लेके जाता है। संजीव कुमार का एक ही सपना है, दुनिया से जाए सौ साल तक लोग याद करें कि एक शेर का बच्चा साला हिंदुस्तान में पैदा हुआ था। क्वांटिटी पे क्या करना, कई बार लीडर आके बोलते हैं, सर, ये ले आओ। अरे भाई, मैं लेके तो छप्पन सौ प्रोडक्ट ले आऊँ। रोज कोई आ जाता है, ये बेच लो, ये बेच लो, नहीं बेचना किसी का प्रोडक्ट, मुझे नहीं पता वो क्या डालता है, क्या नहीं डालता, क्या सही है, क्या गलत है। आज हमारा रॉ मेटल स्टोर आपने देखा, जाके घूम के आओ, जयपुर विज़िट करके आओ, जो भी बड़े लीडर है, देख के आओ हम कैसे चीज़ें बनाते हैं। मैंने साला किसी को नौकरी पे रखा, आयुर्वेदिक फैक्ट्री में एक साइंटिस्ट को तो मैंने कहा मेरा ये प्रोडक्ट है, इसमें केसर डलता है। <laughs> मज़ाक कर रहे हो सर, कैसी बात कर रहे हो? साला नौकरी भी दे रहा हूँ, मुझे कह रहा है मज़ाक कर रहे हो। मैं कहा क्यों? बोला केसर आज तक मैंने किसी कंपनी को डालते नहीं देखा, डेढ़ लाख रुपए किलो है। बोला मेरा अट्ठाईस साल का एक्सपीरियंस है, मैंने किसी को केसर डालते नहीं देखा। मैंने कहा बाबा केसर से ऊपर भी अगर कुछ होता हम वो भी डालते, लेकिन हम अपने प्रोडक्ट के साथ और अपने लोगों के साथ कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। सारा सिस्टम तैयार हो रहा है, एक्सपोर्ट यूनिट बन रही है एक तरह की, बेचेंगे, बाहर भी बेचेंगे। गोरे लोग इंतज़ार कर रहे हैं, गोरी मैडम कहाँ गई? बोला ना, नहीं, गोरी गोरी मैडम, वो कहाँ गई? अरे हमें देसी नहीं विदेशी चाहिए। बोला उन्हें, भूली देती रहेंगी या कभी? इनसे पूछो तो सही, आयुर्वेदा जानते नहीं जानते, आज ही क्लियर हो जाएगा बिकेगा नहीं बिकेगा। है, जैसे वो है ना, चप्पल नहीं थी तो क्लियर हो गया, अभी जूते बिकेंगे। तो इनसे है? गई गई अपना खो गई ना तो आईडी लगा देता। अभी तो इनसे फूल ही ले रहे हैं ना, थोड़े साल और दो मुझे, क्योंकि जब बाहर जाएँगे ना तो मेरी जो नीति बाहर जाने की है वो वो नहीं है जो कंपनियाँ करती हैं। लंदन में कंपनी रजिस्टर्ड करा के सर्टिफिकेट डाल दो, बांग्लादेश में रजिस्टर्ड करा के सर्टिफिकेट डाल दो, वर्चुअल ऑफिस ले लो। ये इंडस्ट्री साली चोरों की है, मैं सही बता रहा हूँ, बेईमानों की है। हर टाइम दिमाग लगाते रहते हैं, लोगों को बेवकूफ बना दो बस। हमारा ऐसा नहीं होगा। हम जब जाएँगे तो उन प्रोडक्टों के साथ, उस ऑथेंटिकेशन के साथ, उन एथिक्स के साथ, उन वैल्यूज के साथ, उन प्रिंसिपल के साथ जाएँगे। मेरा सपना है कि मेरी कंपनी यूएसए में भी चले, यूएसए गवर्नमेंट भी हमारे प्रोडक्ट अप्रूव करे। कुछ ऐसा करना है जिसमें दोस्तों समय लगेगा, पहले हिंदुस्तान को जीतेंगे फिर दुनिया की बारी है। तैयार हो? जो भी लोग लाइव देख रहे हैं भाई, उन्हें हाथ जोड़ के माफी माँगता हूं, सुबह से बेचारे बैठे हैं भूखे प्यासे, लेकिन देखो ये तो खाने की भूख है, मिट सकती है, दोबारा खाना मिल जाएगा, लेकिन जो जिंदगी यहाँ मिलती है ना, एक बार ये जिंदगी जीत लो, पता नहीं कैसा कैसा खाना लोग परोस के देंगे तुम्हारे को, कैसी जिंदगी तुम्हारी होगी। दोस्तों वो कह रहे थे ना, शिव कुमार जी कह रहे थे ना, सेक्रीफाइस, हाँ त्याग करना पड़ता है, बड़ा आदमी बनना है तो त्याग करना पड़ता है। जो फिरेगा वो चरेगा, जो फिरेगा वो चरेगा, और जो घर छोड़ेगा वो रिकॉर्ड तोड़ेगा। तैयार हो? अच्छा, वाकई में आपको लगता है कि हम लोग बिजनेसमैन टाइप लोग हैं? नहीं, दिल से बताओ, लगता है? अपना तबसा नहीं लगता, अपनी कंपनी नहीं लगती? मैं हमेशा कहता हूं ये लोगों की कंपनियाँ होती है मेरे दोस्त, ये कोई फैक्ट्री नहीं है कि सौ मजदूर निकाल दिए दूसरी फैक्ट्री में चले जाएँगे। ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री है, लाखों लोगों का भविष्य लगा है। मैंने इस कंपनी को पब्लिक कंपनी माना, इसलिए मैं ऐसे काम करता हूं। मैं इस कंपनी को कभी अपनी कंपनी मानता ही नहीं, मैं उस कुर्सी पे बैठने में कभी बहुत ज्यादा खुश होता ही नहीं, क्योंकि कुर्सी पे बैठा है आपने, एमडीसीओ बनाया आपने, नाम बनाया आपने, सम्मान बनाया आपने, पहचान बनाई है आपने। मेरे लिए सर्वोपरि मेरी दौलत, मेरा परिवार, मेरा पैसा नहीं, आपका परिवार, आपकी दौलत और आप हो और रहोगे, ता उम्र रहोगे।